नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की जो वीडियो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि हम अपने सेकंड बेबी कब प्लान करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका अभी एक बेबी है तो आपको सेकंड बेबी कब प्लान करना चाहिए और क्या-क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़ आपके लिए कि आप सेकंड बेबी प्लान करने से पहले इन बातों को जान लें, क्योंकि प्लानिंग के साथ में जो है 2-3 बच्चे भी अच्छे हैं और विदाउट प्लानिंग जो है वो एक बच्चा भी ठीक नहीं है। तो देखिए, प्लानिंग में आपको क्या किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है। सबसे पहला पॉइंट है कि आपका जो पहला बच्चा है वह कितना बड़ा है। क्या आपका बच्चा इतना सेल्फ डिपेंडेंट है कि खुद से थोड़ा बहुत खाना वगैरह खा सकता है या फिर खुद से जो है अपनी बातों को बता सकता है जो उसको ज़रूरत है, तो इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। सेकंड पॉइंट कि आप अपना सेकंड बेबी प्लान कर रहे हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि आपके बच्चे की जो एज है वह 3 से लेकर के 5 ईयर तक होनी ही चाहिए, तभी आप अपने बच्चे को जो है सेकंड बेबी के लिए प्लान करें, ठीक है। नेक्स्ट कि आप हमेशा इस बात को लेकर के श्योर रहें कि आपका बजट उतना है कि आप सेकंड बेबी को भी मतलब वो सारी फैसिलिटीज़ दे सकते हैं जो आप अपने पहले बेबी को दे रहे हैं। क्योंकि देखिए, आज की ये जो सिचुएशन आप देख रहे हैं, इतनी महंगाई है, सब कुछ है, उसमें हमें बच्चों की परवरिश भी देखनी पड़ती है कि हम, हम उसको अच्छे से अच्छी परवरिश दे सकें, अच्छे से अच्छे हर एक चीज़ की फैसिलिटीज़ दे सकें। तो अपने बजट को भी देख करके आपको सेकंड बेबी को प्लान करना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है कि आप फिजिकली और मेंटली उस चीज़ के लिए प्रिपेयर हैं कि आपका जो शरीर है उस टाइम पे आपका साथ दे रहा है कि नहीं, आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। शरीर से भी फिट हो और मेंटली भी फिट हो, इस बात का ध्यान रखिएगा, तभी आप सेकंड बेबी के लिए प्लान करें, ठीक है। या फिर आप थर्ड बेबी भी कर रहे हैं तो भी आप इन बातों का ध्यान रखें, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि आप इस बात का भी ध्यान रखें कि आप अपने पहले बेबी को जब समय देते हैं तो क्या उसके बाद भी आपके पास थोड़ा बहुत समय बच जाता है अपने लिए। अगर ऐसा है तो आप बिल्कुल अपने जो सेकंड बेबी है उसको प्लान कर सकते हैं, उसके लिए ईजिली आपके पास समय निकल आएगा, ठीक है ना। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट है कि आपके पार्टनर की सहमति है या नहीं, ठीक है ना। इस बात का भी ध्यान रखना है कि आपको अपने पार्टनर से प्लान करके करना है कि नहीं, अब हमारे बेटे या बच्चा जो है वो बड़ा हो गया है, अब हम सेकंड बेबी प्लान कर सकते हैं, जिससे कि वो आपका सपोर्ट कर सकें और आपके साथ हमेशा हर एक स्टेप पे आपके साथ रहें। तो इन बातों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, आप अगर प्लानिंग के साथ में, जैसा कि मैंने कहा कि आप अगर प्लानिंग के साथ में एक बच्चा क्या दो बच्चे क्या तीन बच्चे भी करते हैं ना, तो वो बहुत अच्छे होते हैं। बट अगर विदाउट प्लानिंग आप एक बच्चा भी करते हैं तो आपको ऑब्वियसली सी बात है हर एक चीज़ को फेस करना पड़ता है, बजट से लेकर के, टाइम से लेकर के, मेंटली और फिजिकली ईच एंड एवरीथिंग आपको सफ़र करना पड़ेगा। तो आप अगर प्लानिंग के साथ में करेंगे तो आप भी खुश रहेंगे, आपका बच्चा भी खुश रहेगा और आपकी फैमिली भी खुश रहेगी। तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आया होगा कि आपको सेकंड बेबी प्लान करने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और क्या-क्या बातें आपको जाननी चाहिए, ठीक है। तो अगर ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अदर पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। और अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा इसी तरह के और यूजफुल वीडियोज़ देखने के लिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.